Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. तो देखिए, हम लोग कर रहे हैं किसान आंदोलन। राजस्थान में जो किसान आंदोलन हुए थे उन्हें हम पढ़ रहे हैं। हमने बिजोलिया किसान आंदोलन को पढ़ा जो कि 44 वर्षों तक चला था, सबसे बड़ा किसान आंदोलन। उसके बाद हमने बेंगू किसान आंदोलन को भी पढ़ लिया। अब हम पढ़ेंगे आज नीमूचना किसान आंदोलन। तो ये आंदोलन जो है अलवर में हुआ, इसे अलवर किसान आंदोलन के नाम से भी जाना जाता है। तो चलिए यहाँ पर हम बिल्कुल छोटे-छोटे वीडियो के तहत यहाँ पर हम पढ़ेंगे और आप लोगों को पीडीएफ मिलेगी जिससे कि आप लोग फैक्ट जो है वो याद करते चलेंगे, ठीक है। तो जो स्टार्टिंग में बिजोलिया किसान आंदोलन जब मैंने पढ़ाया था तो वहां पर मैंने आप लोगों को डिस्क्राइब कर दिया था कि यह आंदोलन जो है वो क्यों हुआ था। वीडियो जो है वो आप लोग देखिए, वीडियो छोटे-छोटे बनेंगे ताकि आपको दिक्कत ना आए और आप लोग वीडियो बार-बार भी सुन सकें, ठीक है। यहाँ पर कोई भी इस तरीके के चीजें नहीं बताऊंगी मैं कि आप लोगों का वीडियो एक या डेढ़ घंटे का बने जिसको आप दोबारा भी ना सुन पाओ, क्योंकि मुझे भी पता है कि आप लोगों के पास टाइम जो है इतना नहीं होता है कि आप लोग हर चीज जो है वह बार-बार इतना पढ़ सको। लेकिन आपको वो चीजें जो कि आपके एग्जाम में आने वाली हैं तो कम समय में आप लोगों को कैसे मिल सके वो चीज मैं आपको यहाँ पर करवा रही हूँ, ठीक है। और आपको लेकिन थोड़ा सा ध्यान देना है, वीडियो बार-बार देखना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं नीमूचना किसान आंदोलन 1921 से 1925 ईस्वी तक। नीमूचना जो कि अलवर जिले में है, इसे अलवर किसान आंदोलन भी कहा जाता है। तो यहाँ पर आंदोलन का कारण क्या रहा? तो देखिए क्या था कि जो अलवर रियासत है यहाँ पर जंगली सुअरों को अनाज खिलाकर जो है वह पाला जाता था। तो वो जंगली सुअर क्या करते थे कि यहाँ के जो किसान होते थे उनकी खड़ी फसल को बर्बाद कर देते थे, ठीक है। और जब जो किसान थे उन सुअरों को मारने के लिए आगे बढ़ते थे तो यहाँ पर जो सरकार थी उसने पाबंदी लगा रखी थी कि सुअरों को नहीं मारा जा सकता। तो अब जो किसान थे वो बहुत परेशान थे कि एक तो ये हमारी खड़ी फसल को बर्बाद कर देते हैं, ऊपर से हम पर लगान जो है वह तो लगता ही है, तो यहाँ पर तो उनके लिए बहुत बड़ी समस्या थी। तो क्या हुआ कि इन्होंने सरकार को बहुत बार जो है इस चीज को बोला कि हमें जो है इन सुअरों को सुअरों को मारने की जो है इजाजत दी जाए। तो क्या हुआ, 1921 ईस्वी में सुअरों की समस्या से निराकरण के लिए किसानों ने क्या किया, आंदोलन किया। अब आंदोलन तो बनता ही है, क्यों बनता है? जब इतना ज्यादा परेशान हो जाएगा इंसान तो उसे क्रोध आएगा और क्रोध में वह कार्य तो नहीं करेगा, उसके बजाय क्या करेगा, आंदोलन करेगा, क्रांति करेगा, ठीक है। तो यहाँ पर सरकार जो है जब आंदोलन को देखती है तो क्या करती है, सरकार समझौता करती है किसानों से और सुअरों को मारने की इजाजत दे देती है, ठीक है। लेकिन फिर भी यहाँ पर आंदोलन जो है वह समाप्त नहीं होता है, कुछ समय के लिए समाप्त हो जाता है। सुअरों को मारने की इजाजत दे दी जाती है, सुअरों को मार दिया जाता है और जो फसल होती है वह बच जाती है किसानों की। अब क्या होता है कि 1923-24 में अलवर के महाराजा होंगे जय सिंह, ठीक है, अलवर के महाराजा जय सिंह, इन्होंने क्या किया कि किसानों की फसल अब बच गई, तो अब क्या किया, लगान की जो दर थी जो पहले से तय थी वो बढ़ा दी, ठीक है, वो बढ़ा दी। तो उसकी वजह से क्या हुआ, किसान जो है अब क्या करेंगे, उनके लिए समस्या जो पहले थी तो वही दोबारा से हो गई। तो दोबारा से उन्होंने क्या किया, बेंगू किसान आंदोलन की तरह ही सभा एकत्रित की, वहाँ पर आपस में बातचीत की, उनके ऊपर जो है दोबारा से फायरिंग वगैरह की गई, बहुत सारे लोग जो है वो मारे भी जाते हैं, ठीक है। और वही होता है आखिर में कि जो सरकार होती है उसको लगान के बारे में किसानों के आगे झुकना पड़ता है और तब ही आंदोलन समाप्त हो जाता है, ठीक है। तो चलिए अब हम इसको नोट्स के द्वारा पढ़ते हैं कि यहाँ पर कौन-कौन से फैक्ट हैं। तो अलवर जिला अलवर किसान आंदोलन के नाम से जाना जाता है। कारण वही है क्या, जंगली सुअरों का किसान की खड़ी फसल को बर्बाद करना 1921 ईस्वी में। उसके बाद जब ये समस्या समाप्त होती है तो 1924 में महाराजा जयसिंह आते हैं अलवर के, लगान में वृद्धि कर देते हैं। 14 मई 1925 को, डेट याद रखनी है, 14 मई 1925 लगभग 800 किसान नीमूचड़ा गाँव में इकट्ठा होते हैं। सेना जो है क्या करती है, अब जाके यहाँ पर गोलीबारी करती है और सैकड़ों किसान शहीद हो जाते हैं। यहाँ का जिसने गोलीबारी की थी वो कौन है, छज्जू सिंह, ठीक है, छज्जू सिंह था जिसने गोलीबारी की थी, यहाँ पर अंधाधुंध फायरिंग करवाई थी, तो, तो उसे राजस्थान का जनरल डायर की संज्ञा दी गई। वहीं पर महात्मा गांधी ने इस कांड को क्या कहा, जलियांवाला बाग हत्याकांड कहा। जिस तरीके से जलियांवाला बाग में सभा हो रही थी और वहाँ पर जनरल डायर जो है उसने अचानक से आकर जो है अंधाधुंध फायरिंग कर दी थी, जबकि वहाँ पर कुछ भी ऐसा नहीं हो रहा था कि उसे फायरिंग करनी चाहिए थी, फिर भी उसने वहाँ पर जनता को ये भी नहीं पता था कि हमारे साथ क्या होने वाला है। तो उसी तरीके से यहाँ पर भी क्या था कि नीमूचड़ा गाँव में किसान इकट्ठे होते हैं, उन पर अचानक से छज्जू सिंह के द्वारा गोलीबारी कर दी जाती है। तो वहीं पर महात्मा गांधी जो हैं उनको पता लगता है, तो वो इस कांड को जलियांवाला बाग हत्याकांड से भी अधिक बीभत्स बताते हैं, कहते हैं ये तो जलियांवाला बाग हत्याकांड से भी ज्यादा खतरनाक था।
और इसे डायरवाद गहरा एवं व्यापक की संज्ञा दी जाती है। यहाँ पर प्रश्न जो है वो उठता है कि महात्मा गांधी ने किस किसान आंदोलन में कहा कि यह तो जलियांवाला बाग हत्याकांड है। ऑप्शन होंगे बूंदी किसान आंदोलन, बेंगू किसान आंदोलन, नीमूचाणा किसान आंदोलन। तो आपको याद रखना है नीमूचाणा किसान आंदोलन, ठीक है। तरुण राजस्थान जो एक अखबार है, यहाँ खबर जो है प्रकाशित होती है। अलवर में जो किसान आंदोलन हुआ उसके बारे में छापा जाता है कि यहाँ पर देखिए किस तरीके से किसानों पर अत्याचार हुआ है। यहाँ पर अचानक से ही सैकड़ों किसानों को गोलियों से भून दिया गया। अब सरकार को क्या करना पड़ता है, मीडिया जहाँ पर भी आ जाती है तो सरकार को वहाँ पर झुकना ही पड़ता है। तो सरकार को लगान के बारे में किसानों के समक्ष झुकना पड़ा और ये आंदोलन यहाँ पर समाप्त हुआ। तो चलिए, हमने नीमूचाणा किसान आंदोलन को पढ़ा है। अब हम एक छोटा सा आंदोलन और देखेंगे, ये है मेव किसान आंदोलन। तो ये भी अलवर का ही है, यह 1932 ईस्वी में हुआ था। अलवर में मेव रहते हैं तो यहाँ पर मेवों ने क्या किया था, आंदोलन किया था। और ये आंदोलन हुआ मोहम्मद अली के नेतृत्व में भरतपुर क्षेत्र में 1932 ईस्वी में। अंजुमन खादिम उल इस्लाम नामक संस्था स्थापित कर मेव किसान आंदोलन को इन्होंने संगठित रूप दिया, ठीक है। इसके नेतृत्व में किसानों ने खरीफ फसल का लगान देना बंद कर दिया और राज्य सरकार ने मेवों को संतुष्ट करने के लिए राज्य कौंसिल में एक मुस्लिम सदस्य खान बहादुर काजी अजीजुद्दीन बिलग्रामी को सम्मिलित कर दिया। इसके बावजूद आंदोलन केवल तेज ही नहीं, उग्र भी हो गया। 1937 में अब जब उग्र हो गया है तो क्या होगा? 1937 में समिति का गठन किया गया। मेवों को भू राजस्व और करों में छूट के साथ सामाजिक धार्मिक समस्याओं का समाधान भी किया गया और अलवर महाराजा को दोषी मान विदेश भेज दिया गया। और ये राजस्थान का एकमात्र ऐसा आंदोलन रहा जिसमें सांप्रदायिक हिंसा हुई, ठीक है। ये एकमात्र आंदोलन रहा जहाँ पर सांप्रदायिक हिंसा हुई, ये चीज आप याद रखिएगा। तो इस आंदोलन में आप लोगों को बस क्या पूछा जाएगा, दो तीन पॉइंट ही याद रखिएगा कि राजस्थान का एकमात्र कौन सा आंदोलन रहा जिसमें सांप्रदायिक हिंसा हुई थी, तो वो कौन सा आंदोलन था? वह था मेव किसान आंदोलन। कहाँ हुआ? अलवर में हुआ। और इसके नेतृत्वकर्ता कौन है? मोहम्मद अली हैं, ठीक है। तो चलिए आज हम यहीं तक करेंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट किसान आंदोलन को पढ़ेंगे। आप लोग पीडीएफ फाइल जो आपके हाथ में आ जाती है उसे इग्नोर नहीं करना है, रखकर नहीं बैठना है, सजाकर नहीं रखना है, उसको बार-बार पढ़ना है और याद करना है। और जैसे ही ये आपके टॉपिक कुछ कंप्लीट हो जाते हैं तो उसी तरीके से हम लोग test लेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.